अपराद के मामले में भी अचूता नहीं है आए दिन यहां चोटी बड़ी अपराधी के घटनाओं को अपराधी अंजाम देते रहते हैं पुलिस के ओर से अपराध पराध कुछ लगाने का प्रयास किया जाता रहा है लेकिन इसमें कोई कमी होती नहीं दिख रही अपराध के समुलखात में को लेकर पुलिस ने एक बार फिर से पहल की है गढ़वा जुले के कांडी थाना परिसर में जुटी ये भीड इस बात को लेकर मंधन कर रही है कि आखिर नकसल और अपराध की दोहरी मार से गढ़वा वासियों को कैसे मुक्ती मिले आपको बताएं कि स्पी शुरिकांत सुरेश राओद्वारा सभी थानों में पुलिस पबलिक मीट का आयो जन कराने का आदेश्ट दिया गया है जहां एक तरफ इससे पुलिस और पबलिक के आपसी रिष्टों में मजबूती और भरोसे का एहसास होगा वहीं दूसरी तरफ अपराद उन्मूलन में भी ये कदम सहायक होगी दर्ज भी किये हैं जबकि एकदम मने सरासर गलत है पुलिस पबलिक मीट के जरिये आपसी विचारों का आदान प्रदान कर लोग ये उमीद कर रहे हैं कि पुलिस कर्मियों को लोगों की समस्या से रूबरू होने का मौका मिलेगा और इसके जरिये आपरादिक गत्य विध्यों पर नकेल कसी जा सकेगी इस बहतरीन पहल के सुत्रुधार जो लेके स्पी कहते हैं कि व्यक्तिगत समस्याएं तो लोग पोलिस को बताते हैं लेकिन सार्वजनिक परिशानियों की जानकारी नहीं हो पाती जिसके कारण पुलिस पब्लिक मीट का आयोजन किया जा रहा है इसका फायदा हो रहा है जहां एक तरफ सामुहिक और बड़ी समस्याओं से लोग पोलिस को अफगत करा रहे हैं तो उसके निराकरण में हमारे साथ सहभागी भी बन रहे हैं समुदाय को एक कम्यूनिटी को जो है वो उसके इशूज होते हैं वो इशूज जनरली पुलिस के पास नहीं आते हैं उस इशूज को पुलिस के पास पहुचाने के लिए पुलिस द्वारा इस पुलिस पब्लिक मिटिंग का आयोजन किया जाता है पुलिस और पब्लिक मिलके उसका समाधान हेतु विचार मंतन करते हैं और फाइनली जो भी उसमें उपाय योजना बनती है उसके अमल किया जाता है इसका एक फायदा यह है कि क्योंकि पब्लिक जो है वो डिसीजन मेकिंग में इन्वाल होती है तो वो जो भी डिसीजन लिया कि दिशा में कई पहल हुए अब देखना दिल्चस्प होगा कि इस पुलिस पब्लिक मीट वाली पहल का कितना असर देखने को मिलता है न्यूज 11 भारत के लिए गडवा से आशुतोष रंजन की रिपोर्ट